अधिकतर विद्यारती 10 वी और 12 पास के बाद कन्फ्यूज हो जाते हैं कि अब क्या करें इसके लिए वे अपने परिचित और पढ़े लिखे दोस्तों से पूछते हैं कि आखिर अब हम क्या करें जिसमें वे आपको कई आप्शन के बारे में बताते हैं उनमें से ITI एक अच्छा आप्शन हो सकता है आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि ITI क्या होता है तो आज की इस वीडियो में हम आपको ITI से जुड़ी सारे सवालों के जवाब देने वाले हैं जैसे कि ITI क्या है, ITI का full form क्या होता है, ITI में कौन-कौन से course होते हैं, ITI में admission के लिए कितना फीस लगता है और इसके बाद कौन सा job आपको मिल सकता है तो ITI की बारे में पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंतर तक बने रहे हैं तो चलिए शुरू करते हैं नमस्कार दोस्तों, Study Point and Career Channel में आपका फिर से एक बार स्वागत है तो सबसे पहले जानते हैं कि ITI का full form क्या होता है ITI का full form Industrial Training Institute होता है जिसको हिंदी में आद्योगिक प्रसिक्षन संस्थान कहते हैं जो DGET यानि Direct Rate General of Employment and Training के अंतरगत कारियरत है यहां विद्यार्थियों को व्यवसाइक प्रसिक्षन प्रदान करता है यहां चात्रों को ओद्योगिक कौसल और कारियों के लिए सिक्षित भी करता है इसका मकसद विद्यार्थियों को ऐसी छमता और स्किल देना है जिससे वे व्यवसाइक कर सकें यह कम आयो में ही रोजगार पास सकें दोस्तों, ITI विभाग उद्योगों और व्यवसाय को कारेबल प्रदान करता है यहां विद्यार्थियों को विशिष्ट कारिय सिखाय जाते हैं जो किसी उद्योग अथ्वा व्यवसाय में व्यवहारिक तौर पर किये जा सके यहां कोर्स कक्छा आटवी, दसवी और कक्छा बारवी पास चादर कर सकते हैं यहां अल्प ओधी में ही एक व्यक्ति को रोजगार के लिए उप्युक्त बनाता है एक ITI को इलेक्ट्रिकल, मेक्निकल और मैनुफेक्चरिन विभागों में काम मिल सकता है अब देखते हैं कि ITI कितने प्रकार की होती है बहुत किसमे के कोर्स ITI में पाये जाते हैं इन सारे कोर्स को दो भागों में बाटा गया है पहला है Engineering ITI इसमें आप करणित और बहुत एक विज्ञान के विशियों को सीखेंगे और दूसरा है Non Engineering ITI इसमें आप दैनिक जिवन से संबंदित चीजों को सीखेंगे हम आपको ITI के कुछ कोर्स के बारे में भी बता देते हैं जैसे कि ITI Electrician ITI Fitter ITI Automobile ITI Welder ITI Mechanic ITI Plumber ITI Surveyor ITI Digital Photographer ITI Hair and Skincare ITI Fruit and Vegetable Processing ITI Fireman ITI Cutting and Saving ITI Footwear Maker ITI Library and Information Service इसके अलावा और भी कई कोर्स हैं जिसमें आप अपनी पसंद के हिसाब से कर सकते हैं इन सारे कोर्स में दाखिला लेने के लिए कुछ योग्यता होनी चाहिए जैसे कि किसी मानेता बोर्ट से आटवी और दसवी में पास हो कम से कम 14 वर्स की उम्र और जादा से जादा 40 वर्स की आयो हो राजजी की ITI परिच्छा में पास होना अनिवारिय है और आप बार्वी के बाद भी ITI कर सकते हैं कुछ कोर्स का समय 6 मेने, कुछ का 9 मेने और कुछ का 1 साल और 2 साल भी होता है अच्छी ITI कॉलेज, चाहे वह सरकारी हो या प्राइविट लिकेज परिच्छा का आयोजल होता है उसमें से विद्यार्थियों को चुना जाता है जब कोई विद्यार्थी ITI खत्म कर लेता है तो वह AITT यानि All India Trade Test देता है उसमें सपल छात्रों को NTC यानि National Trade Certificate दिया जाता है अब बात करते हैं ITI course की फीज के बारे में दोस्तों अगर आपको सरकारी कोलेज में एड्मिसन मिल जाता है तो कोई फीज नहीं देनी होगी लेकिन अगर आप प्राइवेट कोलेज में ITI करना चाते हैं तो वहा की फीज की अनुसार देनी होगी कुछ प्राइवेट कॉलेज में ITI कोर्स की फिस एक साल में 5000 से लेकर 50,000 तक रखी जाती है समानने तोर पर एक सरकारी कॉलेज में ITI की फिस नहीं होती लेकिन कुछ सरकारी कॉलेजों में 7000 रुपय की नियुनतम फिस का प्रवधान है अब सबसे महतुपुर्ण सवाल आता है कि ITI करने के बाद नौकरी कहा मिलेगी इस कॉर्स को करने के बाद उम्मिद्द्वार सरकारी और प्राइवेट नौकरी के लिए आसानी से अपलाई कर सकता है इस कॉर्स में अलग-अलग प्रगार के ट्रेड होते हैं आईटियाई के सरकारी प्राइविट कॉलेज में मौजूद हैं और कई उनिवर्सिटी भी इस प्रकार के कोर्स प्रोवाइट कराते हैं। साथ ही साथ कई प्रत्यों की परिच्छाओं में यह मंगा जाता है कि आविदक आईटियाई किया हो जिसमें आईटियाई करने वालों को एक सुनहरा मौका मिलता है। तो अगर आपको कमायू या कम समय में रोजगार पाना है तो आपको प्रेटिकल यानि वेभारी कामों में रूची है तो आईटियाई आपके लिए सबसे उप्योगता है। उम्मिद करते हैं कि आपको या वीडियो सिख्छापरद लगा हो और आपने इसमें जो भी सीखा हो वह आपके काम और आपके मतलब की हो। तो दोस्तों या बहतरीन और काम की जानकारी अपने सारे दोस्तों को सेयर करें क्या पता आपका एक सेयर किसी की जिन्दगी बना सकता हो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद